Hello students, welcome to Teacher Select Academy. मैं हूं गुफरान आलम, आपका शिक्षक, आपका होस्ट। पिछले वीडियो में यानी कि थर्ड वीडियो में हमने क्लास फाइव के एनसीईआरटी के इन्वायरमेंट चैप्टर बुक का उसके सारे कंटेंट्स की हमने चर्चा किया था। अब वक्त आ गया है कि हम उससे आगे बढ़ें और आगे के तथ्यों की चर्चा करें। अगर आप इस चैनल पे बिल्कुल नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और जो हमारे पहले से छात्र और छात्राएं हमसे जुड़े हुए हैं, पढ़ रहे हैं, वो सब भी अपने ग्रुप वगैरह में शेयर करके इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करवाइए। क्योंकि बिना सब्सक्राइब हुए इसमें जो अदर फीचर्स हैं यूट्यूब का वो हम इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, लाइव वगैरह नहीं हो पाएंगे, थोड़ी सी दिक्कत बनी रहेगी। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, कंटेंट आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक भी कीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। अगर जुलाई पाँच को एग्ज़ाम हो गई तो ये कंटेंट आपको बिल्कुल रामबाण की तरह काम करेगी और मैक्सिमम चीज़ें जो बुक से आने वाली है वो आप बिल्कुल इससे कवर कर सकते हैं। जब ये सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो हम इसके पेडागॉगिकल सेक्शन पर भी खास ध्यान देंगे और इम्पोर्टेंट चीज़ों को पढ़ाएंगे, समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। थ्री फोर सेवन पॉइंट नंबर से शुरू करते हैं। सभी रेगिस्तान रेतीले और गर्म नहीं होते हैं। लद्दाख के पहाड़ों पर इतना सूखा मैदान है कि वहाँ पेड़ पौधे नहीं उग पाते हैं। सर्दी के दिनों में अक्सर लोग नीचे की मंजिल पर जानवरों के पास ही रहते हैं, जिसमें कोई खिड़की नहीं होती है। सभी घरों की छत समतल हुआ करती है। छतों पर लाल मिर्च, सीताफल और मक्का सुखाने के लिए रख दिया जाता है। कुछ लोग उपले यानी गोईठा भी वहाँ सुखाते हैं। यहाँ गर्मियों की तेज़ धूप में बहुत ही सारी फल सब्जी सुखा ली जाती है ताकि ठंड के दिनों में इस्तेमाल हो सके। लद्दाख में मोटी दीवारें, लकड़ी के फर्श और लकड़ी की छत ही ठंड से बचाते हैं। चांगथांग इलाका लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर है, जहां मैदानी इलाका बिल्कुल सुनसान और पथरीला है। यहां पर सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। चांगपा घुमंतू लोग हैं जो हमेशा भेड़ बकरियों के झुंड लेकर पहाड़ों में हरे मैदानों की खोज में घूमते रहते हैं। भेड़ बकरियों की संख्या पर परिवार का स्तर होता है, जिनके बालों से दुनिया के मशहूर पश्मीना ऊन बनती है। पश्मीना ऊन ध्यान रखिएगा, बकरियों के इससे बाल से बनाए जाते हैं। जितनी ठंडी और ऊँची जगह होती है, इन खास तरह के बकरियों के बाल भी उतने ही ज़्यादा नर्म होते हैं। चांगपा लोग अपना पूरा घर और सामान घोड़ों और याक पर लाद कर घूमते हैं। चांगपा लोग अपने टेंटों को रेबो कहते हैं। याक के बालों से बुनाई करके चांगपा पट्टियाँ बनाते हैं, जिन्हें सिलकर जिन्हें सिलकर जोड़ लेते हैं और वो बहुत मज़बूत होती है और बहुत गर्म भी होती है। चांगपा के भाषा में चांग थांग का मतलब है ऐसी जगह जहाँ बहुत कम लोग रहते हैं, वो चांग थांग कहलाती है। ऊंचाई पर जाने से हवा में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। पहाड़ों पर चढ़ने वाले कई बार ऑक्सीजन सिलेंडर भी ले जाते हैं। एक पश्मीना शॉल में छः स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है, लेकिन यह बिल्कुल ही पतली होती है। पश्मीना उन पहाड़ी बकरियों की एक खास नस्ल से निकाली जाती है जो लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर रह सकती है। 5000 मीटर की ऊंचाई पर सर्दियों में तापमान माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। आप समझ रहे हैं ना, माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि अगर पाइप वगैरह में भी पानी होगा तो वो जम के फट जाएँगी, ये हालात हो जाते हैं। बकरियों के बाल हमारे बाल से लगभग छः गुना ज़्यादा पतला होता है। पश्मीना शॉल मशीनों से नहीं बल्कि हाथों से बुना जाता है और इसे बनाने में 250 घंटे लगते हैं। ऐसे क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस में पूछे जाते हैं कि पश्मीना शॉल के लिए निम्नलिखित में से कौन कौन से तथ्य सही हैं या पॉइंट सही हैं। तो एक की ये हाथों से बुना जाता है, इसमें 250 घंटे लग जाते हैं। तो इन सब तथ्यों को थोड़ा ध्यान में रखिएगा, मल्टीपल चॉइस बनाने में मदद करती है ये। अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरह के घर होते हैं, इसका कारण मौसम, ज़रूरत, पैसा और वहाँ मिलने वाले सामान हो सकते हैं। रेबो के पास ही भेड़ बकरियों के रहने के लिए जगह बनी होती है, इसे चागपा लेखा कहा जाता है। लेखा की दीवारों और चट्टानों को एक दूसरे पर रखकर बनाते हैं। भेड़ बकरियों के झुंड को लेखा से बाहर निकालकर और गिनकर चराने के लिए ले जाना और ठीक से उसे वापस लाना वहाँ की औरतों और जवान लड़कियों का रोज का काम है। गौरव जानी लेह से वापस आते समय कारगिल होते हुए श्रीनगर पहुँचे। श्रीनगर में बाहर से आए हुए कई टूरिस्ट हाउस बोट में रहते हैं। हाउस बोट 80 फुट तक लंबे होते हैं और इस बीच से इनकी चौड़ाई 8-9 फुट तक होती है। हाउस बोट और कई बड़े घरों के अंदर की छत पर लकड़ी की सुंदर नक्काशी की जाती है। इसमें एक खास डिजाइन ख़त्म बंद है जो जिग्सो यानी जिग्सो पजल जैसा दिखाई देता है। श्रीनगर के पुराने घरों की खासियत है जालीदार खिड़कियाँ, ये बाहर की ओर उभरी होती है, इन्हें डब कहते हैं। इनमें बैठकर बाहर का नज़ारा बढ़िया दिखता है। बोट की तरह बने लकड़ी के डोंगे पानी पर तैरते रहते हैं। पानी पर तैरते रहते हैं।
उन्हीं को खुले रहने की अनुमति दी जा रही थी। पर इस फैसले के बाद।
श्रीनगर की डल झील और झेलम नदी इन डोंगों में कई परिवार रहते हैं। मकान की तरह इस डोंगे में भी अलग अलग कमरे होते हैं। पत्थरों को काटकर एक के ऊपर एक रखकर बनाए गए घर कश्मीर के गाँवों में दिखते हैं, जिस पर मिट्टी की पुताई की जाती है और लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। कश्मीर के घरों की छत ढलवा होती है और यहाँ डिजाइनदार मेहराब खबू बनाए जाते हैं। 26 जनवरी 2001 को गुजरात के भुज इलाके में एक भयंकर भूकंप आई थी। जब भूकंप आए तो घर से बाहर खुले में निकल जाना चाहिए। अगर घर से बाहर न निकल पाओ तो फर्श पर लेटकर किसी मजबूत चीज़ के नीचे छिप जाना चाहिए। बच्चों को जो स्कूल में समझाया जाता है ये वही तथ्य है कि भूकंप आए तो उसे कैसे बचा जाए। मुँह के हवा से हम लोग कभी गर्म तो कभी ठंडा हवा एहसास कर सकते हैं। बालिश्तिये बालिश्तिये मियाँ की कहानी हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन ने बच्चों के लिए लिखे थे। वर्धा शहर महाराष्ट्र में पड़ता है। गांधी जी के आश्रम में आने वाले नए मेहमानों को भी खुद से ही काम करना सीखना पड़ता था। भीमराव अंबेडकर अपने लोगों पर होने वाले अन्याय के खिलाफ लड़ाई की थी। इन्हीं के अगुवाई में हमारे देश का संविधान तैयार हुआ था। अफसाना मंसूरी मुंबई की नागपारा बास्केटबॉल एसोसिएशन की सदस्य हैं। अफसाना मंसूरी। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि अफसाना मंसूरी कौन थी? तो नागपारा बास्केटबॉल एसोसिएशन की सदस्य थी जो मुंबई में। अफसाना मंसूरी मात्र तेरह वर्ष की अवस्था में ही बास्केटबॉल सीख, सीखने लगी थी। अफसाना मंसूरी का परिवार बहुत ही गरीब है, उनकी माँ बर्तन मांजती है। बच्चू खाना प्लेग्राउंड का नाम मुस्तफ़ा खान के नाम पर रखा गया। मुस्तफ़ा खान को बच्चे बेहद चाहते थे, इसलिए उन्हें सब बच्चू खान कहने लगे। बच्चू खान प्लेग्राउंड से आज कई अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी निकले हैं, जो खिलाड़ियों में अर्जुन पुरस्कार जिन्हें दिया जाता है। खैरी गांव के पास नदी पर एक बहुत बड़ा बांध बनाया गया है। बांध बनाने के लिए बहुत सारी ज़मीन की ज़रूरत होती है, इस कारण बहुत सारे गांव को खाली कर दिया जाता है और उन्हें नई जगह बसाया जाता है। बांध बनाने से कुछ लोगों को नुकसान तो कुछ लोगों को फ़ायदा भी होता है। बांध बनाकर बिजली भी उत्पादित की जाती है। खैरी गांव के लोगों का भाषा रहन सहन को देखकर दूसरे गांव के लोग इनका मजाक उड़ाते थे। वो खैरी गांव वाले को बिन बुलाए मेहमान कहकर भी उनका मजाक उड़ाते थे। गुजरात के वानगाम गांव में बाजरे की फसल बहुत अच्छी होती है।
यह इलाका अनाज, साग, सब्जी के लिए बहुत ही मशहूर था। हर साल अच्छी फसल के लिए बीज अगले साल के लिए रख लिए जाते थे। बीजों को हमेशा अगले साल के लिए रखने से उसका वंश चलता था। कीड़ों से बचाने के लिए उन्हें नीम की पत्तियों को भी बिछाई जाती थी। सर्दियों में खत, खेतों में ही एक मटके में भरकर सील बंद कर दिया जाता है। गुजरात में उंधियूं का मतलब होता है उल्टा। उंधियूं पकाने के लिए सब्जियों के मसालों के साथ एक मटके में भरते हैं और उसको सील बंद करके कोयले के अंगारों में मटके को उल्टा रखकर सब्जी को पकाया जाता है। इस पकी सब्जी को ही को ही उंधियूं कहते हैं। गुजरात में उंधियूं के साथ मिट्टी के चूल्हे में पकी बाजरे की रोटी और दूध, मक्खन, दही, छाछ खूब चाव से लोग वहाँ खाते हैं। किसान अपनी ज़रूरतों के अनाज, सब्जी घर में रखकर बाकी शहर के दुकानदारों को बेच देते हैं। गुजरात में कपास की भी खेती होती है। सूत की कताई और बुनाई में ही चरखों और करघों पर भी की जाती है वहाँ। कुछ जगहों पर नहर का पानी तो कुछ जगहों पर बड़ी नदी पर बाँध का बाँध का बनना शामिल होता है। कुछ जगहों पर नहर का पानी तो कुछ जगहों पर बड़ी नदी पर बाँध का पानी पहुँचाया जाता है। आमदनी के लिए किसान अब गेहूँ और कपास की खेती करते हैं। इससे पुरानी फसल खत्म हो जाती है। पहले कपास की खेती नहर की पानी से होती थी और लागत कम लगता था। अब पंप सेट से ज़मीन के बहुत ही नीचे से पानी खींचकर सिंचाई की जाती है, जिस कारण वो महँगा हो गया। आधुनिक ढंग से खेती करने पर खर्च काफ़ी बढ़ जाता है और एक ही फसल बार बार उगाने से और एक ही फसल बार बार उगाने से ज़मीन बंजर हो जाती है, इसलिए किसान बैंक के कर्ज में डूबते जा रहे हैं। फैक्ट्री में बनी खाद का इस्तेमाल करने से कुछ समय के लिए ज़मीन उपजाऊ बन जाती है, पुनः बंजर भी हो जाती है। खेतों में किसान प्राकृतिक खाद का उपयोग कर और केंचुए के द्वारा उपज को बढ़ा सकते हैं। केंचुए ज़मीन में छेद बनाते हैं, जिससे ज़मीन पोली हो जाती है और केंचुए के मल से ज़मीन उपजाऊ भी हो जाती है। बाजरे को ओखली में रखकर कूटते हैं तो उसके दाने बाली से अलग हो जाते हैं। आधुनिक युग में हम थ्रेसर का उपयोग कर रहे हैं और एक ही काम को अलग अलग तरीके से करने के हम लोग तकनीक कहते हैं। झारखंड के कुछ इलाकों में बच्चे कुडुक भाषा में गीत गाते हुए स्कूल पहुँच जाते हैं। आदिवासियों की ज़िंदगी जंगलों से ही जुड़ी है। अगर जंगल नहीं बचेंगे तो हम लोग भी नहीं बच पाएँगे। सूर्यमणि एक चमकता सितारा यानी गर्ल स्टार, ये झारखंड की रहने वाली है। इसकी चर्चा पहले भी की है हमने अपने पिछले वीडियो में। चमकते सितारे उन साधारण लड़कियों की असाधारण कहानियाँ हैं जिन्होंने स्कूल जाकर अपनी ज़िंदगी बदल ली है। क्वेश्चन ये हो सकता है कि गर्ल्स स्टार यानी चमकते सितारे ये किस लिए लिखा गया?
केवल सैकड़ों पेड़ लगाने से जंगल नहीं बनते, यह तो वहाँ के पेड़ पौधे और जानवरों का ताना बाना की वजह से जंगल का निर्माण होता है। सूर्यमणि झारखंड जंगल बचाओ आंदोलन का आंदोलन का काम वासवी दीदी से है, जो एक पत्रकार थी, उनके साथ मिलकर की। झारखंड जंगल बचाओ अभियान किसने शुरू किया था? क्वेश्चन ऐसा बन सकता है। सूर्यमणि का साथ उसके बचपन का साथी विजय ने दिया और साथों और साथों में मिर्ची नामक एक तोता भी रहता था। उनके साथ में मिर्ची नामक एक तोता भी रहता था। सूर्यमणि जब 21 साल की थी तब वे वासवी दीदी और कई लोगों की मदद से एक केंद्र खोले। इससे उस जगह का नाम तोरांग रखा। कुडुक भाषा में तोरांग का मतलब होता है जंगल। जमीन के नीचे से पानी या खनिज निकालना, समुद्र में से मछली पकड़ना, पेट्रोल का इस्तेमाल, ये सब सभी के साझे खजाने से है। सूर्यमणि चाहती थी कि लोग त्योहारों पर अपने गीत गानों को गाए, अपने स्कूल की भाषा तो सीखे ही, अपनी कुडुक भाषा का भी रिश्ता उससे जोड़े रखे। अब आते हैं किताबों से अलग हट के जो चीज़ें कभी कभी दिखाई देती है एग्ज़ाम्स वगैरह में, जैसे कुछ कानून एक्ट वगैरह को लेकर भी, तो उसकी बात हम करें। जंगल अधिकार कानून 2007, यह कानून आदिवासियों को जंगल पर उनका हक दिलाता है। जो लोग कम से कम 25 साल से जंगल में रह रहे हैं उनका वहाँ के जंगल और वहाँ पर पैदा होने वाली चीज़ों पर हक होता है। उन्हें जंगल से हटाया न जाए। जंगल बचाने का काम भी उनकी भी उनकी ग्राम सभा करते हैं। मिजोरम की लॉटरी वाली खेती क्या होती है, जरा सा उसको जाने। मिजोरम में ज़मीन को साझा मानकर सब लोग को बारी बारी से उस ज़मीन पर खेती करने का मौका मिलता है। <clears throat> मिजोरम में जो खेती होती है उसे झूम खेती कहते हैं। क्वेश्चन ये पहले भी आ चुका है कि झूम खेती कहाँ पाई जाती है, तो मिजोरम में ज़्यादातर। जो लोग अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करते उन्हें ज़्यादा खेत नहीं दिया जाता है। तीन टीन ज़मीन का मतलब है एक टीन बीज हम जितनी ज़मीन में बोते हैं उसे ही एक टीन ज़मीन बोलते हैं। ये क्वेश्चन आ चुका है। तीन टीन ज़मीन का अर्थ क्या होता है और ये खेती कहाँ होती है, मिजोरम में, याद रखना है। झूम खेती का तरीका बहुत ही निराला है। कैसा है? एक फसल कटने के बाद ज़मीन को कुछ साल तक आराम करने देते हैं और वहाँ के जंगल को जलाकर खाद बना लेते हैं। इसे ज़मीन को जोतना नहीं पड़ता है। ये ये जो ऑप्शन जोतने वाला आ रहा है ना, ये भी ऑप्शन में देता है, कहता है झूम खेती के लिए चूज कीजिए कौन कौन से सही है। तो याद रखिए ज़मीन को जोतना नहीं पड़ता, मिट्टी को हल्के से हिलाकर बस उसमें बीज छिड़क देते हैं। झूम खेती में एक ही खेत में अलग अलग तरह के बीज जैसे मकई, सब्जियां, मिर्च और चावल बोए जाते हैं।
क्लियर है? अब हम लोग इसके बाद पेडागॉगी सेक्शन और एन सी एफ 2005 में क्या-क्या बातें कही गई है इसके आगे उसकी चर्चा करेंगे। आप सबसे फिर से एक रिक्वेस्ट है कि सब लोग वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके और उन्हें इसका फ़ायदा हो सके। और इसमें किसी तरह की अगर कोई कमी आ जा रही है तो कमेंट बॉक्स में हमें सजेस्ट कीजिए कि हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, बहुत खुशी होगी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमें इतना सपोर्ट करने के लिए, वीडियो को लाइक करने और सब्सक्राइब करने के लिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। नमस्कार, आदाब।